सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।
Hello friends, welcome to my channel Kitchen Queen. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही न्यू रेसिपी, आटा और सूजी के बिस्किट। तो ये बहुत टेस्टी बिस्किट होते हैं, बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, तो बनाना भी बहुत सरल है। तो चलिए देख लेते हैं आटा और सूजी के बिस्किट कैसे बनते हैं और हमें आटा और सूजी के बिस्किट बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। तो देखिए, आटा और सूजी के बिस्किट घर में रखे हुए सामान से ही बन जाते हैं, बहुत ही कम चीज़ें इसमें पड़ती हैं। तो देखिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। तो हमने ये एक बाउल सूजी ली है और एक बाउल ये हमने मैदा ली है और ये एक बाउल हमने गेहूं का आटा लिया है। नॉर्मल जो घर में आपके यहाँ गेहूं का आटा होता है आप उसी को ले सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से, ज़्यादा मोटा भी नहीं है, ज़्यादा बारीक भी नहीं है। तो गेहूं का आटा लिया है, इससे बहुत ही अच्छे बिस्किट बनते हैं और बहुत ही क्रिस्पीपन आता है। और एक बड़ा चम्मच हमने ये घी लिया है और ये कोकोनट पाउडर है, आप चाहें तो ग्रेटेड कोकोनट भी डाल सकते हैं। और ये इलायची पाउडर है, एक चम्मच हमने इलायची को कूट कर इसका दरदरा पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। और एक बाउल हमने ये चीनी ली है। तो मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले एक बड़ी सी परात ले लेते हैं और इन तीनों चीज़ों को छान कर तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले बारीक वाली ये सूजी को छान कर तैयार कर लेते हैं। तो ये बहुत ही आसानी से छन जाती है। तो देखिए सूजी को हमने छान कर तैयार कर लिया है, तो मैदा को भी छान लेते हैं। तो देखिए मैदा को हमने छान कर तैयार कर लिया है, तो गेहूं के आटे को भी छान कर तैयार कर लेते हैं। तीनों चीज़ों को बराबर मात्रा में लेना है, तभी हमारे बिस्किट बहुत ही परफेक्ट तरीके से और क्रिस्पी बनेंगे। तो तीनों को मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए तीनों चीज़ों को हमने बराबर मात्रा में मिक्स कर लिया है। सूजी, आटा और मैदा हमारी मिक्स हो गई। तो इसमें इलायची पाउडर भी डाल देते हैं। इलायची को हमने कूट कर इसका दरदरा पाउडर बना लिया था। तो इलायची का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा लगता है, इलायची आप ज़रूर डालें। और ये एक बड़ा चम्मच हमने मोयन लिया है, तो इसको भी डाल देते हैं। तो इसे भी मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए सभी चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया है। तो इसमें कोकोनट पाउडर भी डाल देते हैं। ग्रेटेड कोकोनट है, आप चाहें तो नारियल को भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। तो देखिए नारियल को भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करना है, इसमें कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए। तो देखिए सभी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। तो अब चीनी घोल कर तैयार कर लेते हैं। तो हमने एक बड़ा सा बाउल ले लिया है, इसमें हम चीनी को घोल कर तैयार करेंगे। तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं और इसको घोल लेते हैं। इसको हल्का ही घोलेंगे, ज़्यादा नहीं घोलेंगे तो बिस्किट में इसमें जो चीनी होगी वो लगी आएगी, बहुत ही टेस्टी लगेगी और बहुत ही सुंदर बिस्किट बनते हैं। और बहुत ही सरल तरीके से हम बिस्किट बनाएंगे। आप लोग भी इस तरीके से एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें।
तो देखिए चीनी को हमने हल्का ही घोला है, तो चीनी के घोल को भी इसी सभी मिक्सचर में डाल देते हैं और इसको धीरे धीरे करके मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा चीनी का पानी ऐड करके हम इसको मिक्स कर लेते हैं और इसका एक डो बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो देखिए आधी चीनी का घोल हमने आटे में डाल दिया है, तो बचा हुआ भी डाल लेते हैं और सभी को मिक्स करते हुए इसका एक डो बनाकर तैयार कर लेते हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। तो देखिए आटे का और सूजी का मैदा का डो बनकर हमारा रेडी हो गया है। तो इसे दस मिनट के लिए रख देते हैं रेस्ट होने के लिए। उसके बाद हम इससे बिस्किट बनाएंगे। तो देखिए इसे एक बाउल में ढककर रख देते हैं। दस मिनट बाद हम इससे बिस्किट बनाएंगे, तब तक ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तो देखिए दस मिनट के लिए रख देते हैं ढककर। तो देखिए दस मिनट हो गए हैं, डो को चेक करके देख लेते हैं, ये अच्छे से सेट हो गया है। तो चलिए बिस्किट बनाना शुरू करते हैं। तो इसमें से थोड़ा सा डो इस तरीके से निकालेंगे और तो देखिए आटे का डो हमने निकाल लिया है। तो इसको हाथ से थोड़ा सा मुलायम कर लेते हैं और ये हमने पॉलीथीन सीट ले ली। तो देखिए पॉलीथीन सीट को पहले इस तरीके से ग्रीस कर लेते हैं, जिससे हमारे बिस्किट चिपकेंगे नहीं। तो चलिए इसे पहले ग्रीस करके तैयार कर लेते हैं, उसके बाद हम बिस्किट बनाना शुरू करेंगे। तो देखिए पॉलीथीन को हमने ग्रीस कर लिया है। तो इस तरीके से आटे के डो को हम रखेंगे इस पर पॉलीथीन सीट पर और इस तरीके से बेलन ऑयलिंग कर लेते हैं, जिससे हमारा डो और बिस्किट चिपकेंगे नहीं। तो इस तरीके से इसको बेल कर तैयार कर लेते हैं। इसे हम पतला ही बेलेंगे, आप कोई भी चकला या फिर बोर्ड ले सकते हैं, उस पर हम इसे आसानी से बेलेंगे। तो देखिए बिस्किट बनाने के लिए हमने डो को बेल कर तैयार कर लिया है। बिल्कुल बिस्किट के शेप में उतना ही पतला हमने इसको बेला है। मोटे पतले आप अपनी पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए साइड से जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हम निकाल देते हैं। तो चलिए अब इसमें बिस्किट की डिज़ाइन कट कर लेते हैं। जो एक्स्ट्रा पार्ट था उसको हमने निकाल दिया है। तो चलिए बिस्किट बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए हमने एक चाकू ले लिया। इस तरीके से चाकू से हम बराबर इसके पार्ट कर लेते हैं। तो देखिए इसमें हम तीन पार्ट कर लेंगे। इस तरीके से हम कट लगा लेते हैं। तो हमें जितने साइज़ के बिस्किट बनाने हो आप उतने बना सकते हैं। तो हमने इसकी तीन साइड काट करके तैयार कर लिए हैं। तो इसी के चौकोर पीसेस हम कर लेंगे। तो देखिए जो एक्स्ट्रा पार्ट थे उसको हमने निकाल दिया है और इस तरीके से हमने जो चौकोर पार्ट था उसको ले लिया है। तो देखिए इसके चौकोर पीसेस कर कर तैयार कर लेते हैं। इस तरीके से हम इसके छोटे छोटे और बराबर पीस कर लेंगे। तो देखिए बिस्किट के हमने चौकोर पीसेस करके तैयार कर लिए हैं। तो चलिए इन पर थोड़ी सी डिज़ाइन बना देते हैं, जिससे हमारे बिस्किट देखने में सुंदर लगेंगे। तो देखिए बिस्किट पे इस तरीके से लंबी हम लाइनिंग कर देते हैं, जिससे हमारे बिस्किट देखने में बहुत ही खूबसूरत लगेंगे और खाने में तो टेस्टी होते ही हैं। तो इस तरीके से आप लोग एक बार ट्राई करके देखें। तो इस तरीके से सभी बिस्किट पर हम डिज़ाइन बना देते हैं। उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो देखिए डिज़ाइन बनकर हमारे बिस्किट तैयार हो गए हैं। तो चलिए इन्हें फ्राई करना शुरू करते हैं। तो एक एक करके हम इस तरीके से उठाएंगे और इसे फ्राई करेंगे। तो देखिए हमारे बिस्किट पे बहुत ही अच्छी डिज़ाइन बनी है, तो बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। तो चलिए इन्हें इस तरीके से ट्रे में कर लेते हैं।
तो देखिए बिस्किट फ्राई करने के लिए हमने गैस पर एक पैन रख दिया है। गैस का फ्लेम ऑन कर देते हैं और पैन में घी डाल दिया है। तो घी को गर्म होने देते हैं। तो घी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो इसमें थोड़ा सा डो डालकर देखते हैं। तो देखिए अच्छे बबल आ रहे हैं। तो चलिए इसी तरीके से हम बिस्किट भी फ्राई कर लेते हैं। तो बिस्किट को हमने देखिए ट्रे में निकाल लिया है। देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं, डिज़ाइन इसकी बहुत ही अच्छी आ रही है। आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। तो एक एक करके इसमें बिस्किट डाल देते हैं और फ्राई होने देते हैं। तो देखिए हम बिस्किट उतने ही डालें जितने हमारे पैन में अच्छे से आ जाएं। तो पाँच से छः बिस्किट हमने इसमें डाल दिए हैं और इस तरीके से फॉक से इसको चलाते रहना है तो ये जलेंगे नहीं और बराबर मात्रा में फ्राई होंगे। और अच्छे से इन्हें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। तो सभी को गोल्डन ब्राउन कर ले। तो देखिए इस तरीके से इनको चलाते रहना है जिससे ये जले ना। तो देखिए बिस्किट हमारी एक साइड से फ्राई हो गए हैं। तो सभी बिस्किट को इस तरीके से पलट देते हैं। देखिए दूसरी साइड से भी गोल्डन कलर आ रहा है। तो दूसरी साइड से भी इस तरीके से पलट देते हैं। इस साइड से भी इनको सिक जाने देते हैं। तो देखिए इस साइड से हमने बिस्किट को पलट दिया है और इस साइड से ये बहुत अच्छे से ब्राउन हो गए हैं और दूसरी साइड से भी ये बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे। उसके बाद हम इन्हें निकाल लेंगे। बहुत ही सुंदर और बहुत क्रिस्पी बिस्किट हमारे बनकर तैयार होंगे। बहुत ही ईजी रेसिपी है, आप लोग भी एक बार ट्राई करके देखें। तो देखिए बिस्किट हमारे फ्राई हो गए हैं। तो इनको निकाल लेते हैं। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही शानदार बिस्किट बने हैं। आटा बिस्किट इस तरीके से आप लोग घर पर बनाकर देखें, बच्चों को ये बहुत पसंद आएंगे और बहुत ही ईजी रेसिपी है, आपके घर के सामान से ही ये बन जाएंगे। तो बहुत ही ईजी है, दस मिनट में बनकर तैयार हो जाते हैं। तो इस तरीके से हमने इसको स्ट्रेनर में निकाल लिया है। तो कुछ देर के लिए इसको कढ़ाई के ऊपर ही रोके रहें, जिससे इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो कढ़ाई में ही रह जाएगा। तो बिस्किट बनकर हमारे रेडी हो गए हैं। तो देखिए इसे एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं। तो इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो टिश्यू पेपर एब्जॉर्ब कर लेगा। तो बिस्कुट को इस तरीके से फैला देते हैं। तो ये ठंडे हो जाएंगे, उसके बाद बहुत ही क्रिस्पी हो जाएंगे। तो देखिए बिस्किट की डिज़ाइन बहुत ही अच्छी लग रही है देखने में, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हमारे बिस्किट बनकर तैयार हुए हैं। तो देखिए इसमें बिस्किट में बहुत ही अच्छा गोल्डन कलर आ रहा है और इसमें जो चीनी लगी हुई है ये बच्चों को बहुत पसंद आती है। तो बिल्कुल तो देखिए आपको तोड़ कर दिखाते हैं, बहुत ही क्रिस्पी बिस्किट बनकर हमारे तैयार हुए हैं, बिल्कुल मार्केट जैसे बिस्किट बने हैं। तो घर में इस तरीके से बिस्किट बनाकर आप लोग एक बार ट्राई करके देखें। तो देखिए इस तरीके से बिस्किट को तोड़ कर दिखाते हैं, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही यम्मी बिस्किट बनकर रेडी हुए हैं। तो देखिए बिस्किट को सर्व करने के लिए एक ट्रे में निकाल लेते हैं। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही यम्मी बिस्किट बनकर रेडी हुए हैं। इस तरीके से आप लोग भी सूजी, आटा और कोकोनट वाले बिस्किट बनाकर देखें। तो अगर आप लोगों को हमारी ये कोकोनट और सूजी आटा वाले बिस्किट पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आप लोगों को हमारे आटा वाले बिस्किट कैसे लगे। और हमारी वीडियो को लाइक लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। एक बार फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.